दूसी जानी के जो पुत्र पैदा हुए वोई महाराज पांडी थे दासी के जो पुत्र पैदा हुए वोई महात्वा बिदूर थे आगे चलके ये तीनों संतान जब बड़ी हुई हैं धृतराष्ट महाराज का विवा हुआ था कावुन से अफगानिस्तान में पड़ता है राजन के व्या कहूं ते है सकता है न कोई जाती ते मतलब था और दूसरी बात है राजा की कोई जाती होती भी नहीं है कोई जाती नहीं होती अच्छा पर ने माई तई दूर की सोच रहे हो से नेकत धोरी जहीं अब है की न सोच ले ओ आपको माले में है या आदमों की सान रहे मुलायम सिंह नेता जी पूरो घरोई चारों की चारों ही ना एक हुआ है चार बहु है चार नों में एक हुआ है तो राजा की कोई यात नहीं होती है तो तो उस समय काबुल से विवा हुआ था अफ़ानिस्तान में पड़ता है लेकिन आज अगर काउ के लड़का के व्यावाई सो किलों में जत्ते हुआ जाए तो का के दें रहे वहिया ना हमके तो एकिलों है हम तो यहीं ती कहुं ती कल लेंगे और पास थे इता ही दूत्त हमना आए पर यह मेरे भारत के ससुरार कहां तक थी ब्यदेशों में और आज अगर भारत की कीमत गिरियोते है वह सिख्छा की बदोलत गिरियोत करण भारत हए झा वह सिख्छा से कंजोर हुआ है और पढ़ा भी होगा तुमने संस्क्रत में एक सुक्ति आती है लिखी हुई कि माता सत्रू पिताह वेरी ये न वालो न पाठताह न सोभते सभामध्धे हंसमध्धे वको यदा वो मात सत्रू का समान है बाप वेरी के समान है जो ओलाद को नहीं पढ़ाते हैं और बिना पढ़ी हुई संतान ऐसे लगती है मानों कहीं हंसों के बीच में एक बगुला वैठा सोतावंधो एक आपने नाम सुना होगा भीम राव अम्बेड करगा जिन्होंने सम्मध्धान बनाया जिस आदमी ने सम्मध्धान लिखा अज पूरे भारत मेंगर एक भी नियम चला तो केवल उनका लिखा हुआ चला और अम्बेड करजी ने एक ऐसा सब्द बोला था मंच बचर करके इसी सिक्षा के बारे में और वो मैं भी तुम्हें बता रहा हूँ अगर सब को वच्चो अच्छा लग जागो अम्बेड कर जी की एक बाग की जाते हैं अंग्रेजी में सेंटेंस कहते हैं वोगर अच्छा लगए तो तालीव जाना प्रसंद हो करके जिस समय सम्मिधान को बनाया था मेरे भारत में कोई बच्चा बता सकता है कि कौन से सन में लागू हुआ है बताओ पढ़े करो ने ठीक है बहुत मेहनत का पैसा खर्च होता है माता पिता का 26 जनवरी सन 1950 मालम तो हती मालम तो हती पर ड्रके माना बताई जा बिटरी आने का पतो ना गल्मत न होए बेलकों नहीं हमत रखिये और हमत से बताईये सीखा आग तक उसी ने कवो नेताजी भारत सिंग गलत तो ना करें शीखो बाई ने ताने गलती करी है और जाने गलती है ना करी बाई कवो उसी किवो ना मिलो 26 जनवरी 1950 तो जिस दिन लागू किया था और पूरे मेरे हिंदुरस्तान के लिए अप ज़ीष सन्देश तिया उस महान विक्तिन है अब बेजाना ताली क्या कहा थापता इस शिक्छा पो सेरनी का दूद है जो पियागा वो इटहा रगा वो जिस जो ने का झाल तो बिसेज करके बच्चों पर सिक्षा पर द्यान रखें पढ़ाई लिखाई पर द्यान रखें आपकान इस्तान से विखा हुआ था महाराज पांडू के दो भी विखा हुए थे आज माले में एक बास उनके बहुत हसी आती है बच्चा पढ़ने जब जाते हैं जा सब्द को सबसे जाद है आज अहीर कहते हैं बालक पढ़े जारो तो बद का करते हैं आज खेता में आलो नहीं पाई लेगरो आज मंजय करने चलो जाईए और लड़काने के नाना